इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं Fixed Deposit के लिमिट के बारे में, जो Income Tax डिपार्टमेंट के लिए रिपोर्टिंग के लिए यहाँ पे कब भेजी जाती है। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि एफडी जब आप कराते हैं तो उसका कितना इंटरेस्ट रेट वगैरह, क्या लिमिट्स वगैरह रहती है, एसएफटी क्या रहता है, एआईएस कैसे रहता है, टीडीएस की क्या थ्रेशोल्ड लिमिट होती है Fixed Deposit के ऊपर, प्लस अगर आपका टैक्स वगैरह लगना होता है Fixed Deposit के ऊपर तो वो कैसे चार्ज होता है, कैसे लगने वाला है, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। तो देखिए गाइस, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर जो बैंक होते हैं वो आखिर आपकी जो Fixed Deposit आप लोग करवाते हैं उसकी बेसिकली Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। तो देखिए गाइस, इसकी सिंपली दो तरीके से रिपोर्टिंग होती है, एक होता है एसएफटी, एक होता है एआईएस रिपोर्टिंग। तो देखिए अगर मैं एसएफटी की बात करूं तो जिसको हम लोग स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन बोलते हैं, तो इसके अंदर क्या होता था, 2021 से पहले की बात करूं तो एक थ्रेशोल्ड लिमिट हुआ करती थी कि अगर आप मान लीजिए साल भर के अंदर 10 लाख रुपए से ज्यादा की एफडी कराते हैं तो बैंक एक एसएफटी बनाकर सिंपली Income Tax डिपार्टमेंट को भेज दिया करता था। और गाइस यही चीज जब आप अपना Income Tax पोर्टल के ऊपर अगर आप ये चीजें चेकआउट करना चाहते हैं तो जैसे आप अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करते हैं तो सबसे पहले एसएफटी के लिए आपको अपना फॉर्म 26 एएस यहाँ पे चेक करना चाहिए। तो जैसे आप मेरे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे एक detail of the SFT transaction आ रहा है, जिसमें जिन जिन बैंक में यहाँ पे अगर 10 लाख से ऊपर की एफडी करा रखी है तो उन सभी की यहाँ पे टाइम डिपॉजिट करके बेसिकली आपको यहाँ पे रिमार्क्स मिल जाने वाले हैं। ये तो हो गया पहला तरीका जहाँ पे एक थ्रेशोल्ड लिमिट हुआ करती थी। उसके बाद में गाइस क्या हुआ, 2021 में यहाँ पे गवर्नमेंट जो डिपार्टमेंट है Income Tax डिपार्टमेंट, उसने एक कमाल का फीचर लॉन्च किया जिसको हम लोग बोलते हैं एआईएस की रिपोर्टिंग, एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट। तो गाइस इसके अंदर क्या होता है, चाहे आपकी एफडी की अमाउंट कितनी भी क्यों ना हो, यहाँ पे हर बैंक जो है आपके सेविंग अकाउंट का जो बैलेंस होता है वो बेसिकली Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्ट करता है। साथ में ये भी रिपोर्ट करता है कि उससे आपने कितना सेविंग अकाउंट के अंदर अपना इंटरेस्ट कमाया है और उसी के साथ में अगर आपने एफडी भी करवाई है तो उससे आपने कितना इंटरेस्ट कमाया है। एआईएस को एक्सेस करने के लिए जैसे आप यहाँ पे सर्विस वाले टैब के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आपको एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं टैक्स पेयर इन्फॉर्मेशन समरी के अंदर सिंपली, तो यहाँ पे आपका पूरा डिविडेंड हो गया, आपके इंटरेस्ट फ्रॉम the deposit, यानी आपने जो एफडी करा रखी है उसके अगेंस्ट में आपको कितना इंटरेस्ट मिल चुका है। तो अगर मान लीजिए केवल हजार रुपये हुआ, सौ रुपये भी हुआ, कोई भी अमाउंट क्यों ना हो, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, वो अमाउंट अब अब आपको आपको सिंपली दिखने वाला है। यानी आप एफडी से जो भी कमाएंगे पूरा इंटरेस्ट यहाँ पे आपको दिखने वाला है। और गाइस ये केवल बैंक्स की रिपोर्टिंग नहीं करता, इवन अगर आप एनबीएफसी के साथ भी करवाते हैं या आपने कोई बॉन्ड वगैरह भी ले रखा है तो उसकी भी बेसिकली यहाँ पे रिपोर्टिंग करता है। गाइस इसी के साथ में अगर आपने अपने सेविंग अकाउंट से भी यहाँ पे इंटरेस्ट कमा रखा है तो उसकी भी यहाँ पे प्रॉपरली रिपोर्टिंग करता है। इसमें भी अमाउंट का कोई भी मैटर नहीं करता है, कोई भी थ्रेशोल्ड लिमिट यहाँ पे नहीं दी गई है। तो गाइस अगर मैं सिंप्लीफाई तरीके से बात करूँ तो अब ये 10 लाख की लिमिट यहाँ पे कोई भी मैटर नहीं करती है। आपकी यहाँ पे छोटे से छोटी एफडी और बड़े से बड़ी एफडी हर बार Income Tax डिपार्टमेंट को यहाँ पे रिपोर्टिंग होने वाली है। अब गाइस बात करते हैं TDS Limit की, कि यहाँ पे जो एफडी होता है उसके ऊपर जो आप इंटरेस्ट कमाते हैं उसके ऊपर टीडीएस की क्या लिमिट रहती है। तो बैंक जो नॉर्मली जो है 10% की रेट से टीडीएस काटते हैं, लेकिन अगर वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज का अगर लेस इंटरेस्ट है तो वो नहीं काटेंगे। यानी हर बैंक के ऊपर चालीस हजार रुपए की लिमिट होती है।
अगर वो नॉर्मल पर्सन है तो यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये होगा, लेकिन अगर वही बंदा सीनियर सिटीजन है तो उसके लिए पचास हज़ार रुपये होगा। तो गाइस जैसे इस थ्रेशोल्ड लिमिट को यहाँ पे वो क्रॉस करेगा तो दस परसेंट टीडीएस काट के गवर्नमेंट को यहाँ पे जमा करा दिया जाता है। लेकिन अच्छी बात क्या है गाइस, अगर मैं Income Tax की बात करूं तो अगर मान लीजिए आपकी जो टोटल इनकम होती है, यानी कि आपकी सैलरी की इनकम, आपका सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, आपका एफडी का इंटरेस्ट हो गया, या आपकी अदर इनकम हो गई, अगर सब कुछ मिलाने के बाद में भी अगर वो पाँच लाख रुपए से नीचे से कम है तो आपका कोई भी टैक्स नहीं लगता, आपको रिबेट मिल जाती है। और आपका अगर टीडीएस वगैरह कटा हुआ भी है तो वो आपको सिंपली यहाँ पे रिफंड मिल जाता है, लेकिन उसके लिए सिंपली आपको आईटीआर फाइलिंग करनी पड़ती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, अगर मान लीजिए टोटल इनकम आपकी अगर आपकी मोर देन फाइव लाख रुपीज़ होती है साल भर के अंदर, तो वहाँ पे डेफिनेटली आपको ओल्ड टैक्स रिजीम या फिर न्यू टैक्स रिजीम के अकॉर्डिंग यहाँ पे टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे भी जो सीनियर सिटीजन है उनके लिए अच्छी बात यह है कि यहाँ पे उनको एटी डबल टी बी का डिडक्शन मिल जाता है, जिसके अंदर स्पेशली जो है जो एफडी का इंटरेस्ट होता है उसके ऊपर आप उनको पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन यहाँ पे मिल जाती है। यानी अगर टीडीएस कट भी रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऊपर अगर आप पचास हज़ार रुपये ऐड करेंगे तो नीचे से वापस पचास हज़ार रुपये लेस हो जाते हैं और आपका जो पूरा टीडीएस होता है वो आपको सिंपली फाइव तरीके से रिफंड मिल जाता है। अब गाइस यहाँ पे मैं कुछ आपको टिप्स देना चाहूंगा, अगर आप एफडी कराते हैं तो उसके ऊपर आप टैक्स कैसे यहाँ पे सेव कर सकते हैं। तो देखिए पहली चीज़ ये कि अगर मैं टीडीएस पर्पस की यहाँ पे बात, बात करूँ तो जो मैंने आपको ऊपर भी ऊपर फोर्टी थाउजेंड की लिमिट बताई वो पर बैंक वाइज है। तो आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स के अंदर यहाँ पे एफडी करा सकते हैं। इवन जो हमारा गवर्नमेंट का डीजीआईसी होता है वो आपको पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है आपके Fixed Deposit के ऊपर या आपके जो भी बैंक के अंदर पैसा पड़ा हुआ है उसके ऊपर। तो डेफिनेटली आपको अलग अलग बैंक कंसिडर करने चाहिए सिक्योरिटी पर्पज के अकॉर्डिंग भी। इसके साथ में गाइस आप क्या कर सकते हैं, एफडी का जो इंटरेस्ट है उसको आप सिंपली दो फाइनेंशियल ईयर के डिवाइड कर सकते हैं। मान लीजिए अभी फाइनेंशियल ईयर जैसे खत्म होने वाला है मार्च के अंदर, तो अगर आपको एफडी करानी है तो this is the best time जहाँ पे इंटरेस्ट रेट भी आई है और आपका जो एफडी है उसका जो इंटरेस्ट है वो दो फाइनेंशियल के अंदर सिंप्लीफाई तरीके से बढ़ जाएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो भी हाई टैक्स ब्रैकेट के अंदर आते हैं अगर वो एफडी करवाना चाहते हैं तो सिंपली अपने फैमिली और फैम, जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको यहाँ पे पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं एज ए लोन वगैरह, एज ए गिफ्ट वगैरह, तो वो टैक्सेबल वगैरह भी नहीं होगा। फिर उनके नाम पे बेसिकली वो एफडी वगैरह करवा सकते हैं। वैसे तो ये क्लबिंग ऑफ इनकम के अंदर काउंट हो जाता है, लेकिन अगर वैसे आप देखने जाओ तो इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप अपने फैमिली मेंबर्स के नाम पे एफडी करवा सकते हो। और गाइस खास तरीके से उन लोगों की कराना जो ज़्यादा कमाते नहीं हो, यानी कि अगर आपकी मॉम हो गया या कोई भी आपकी वाइफ वगैरह, अगर हाउस वाइफ वगैरह है तो उनके नाम पे आप डेफिनेटली यहाँ पे करवा सकते हो, जहाँ पे आपको टैक्स का भी बेनिफिट मिल जाएगा और आपको जो टीडीएस है अगर आपका कटता भी है तो वो आपको इजीली तरीके से यहाँ पे रिफंड मिल जाता है। तो गाइस अगर यहाँ पे मैं सिंपली एक कंक्लूजन की बात करूँ तो देखिए अगर Fixed Deposit अगर मैं लिमिट बात करता हूँ तो यहाँ पे अब इस अब तक जो है यहाँ पे कोई भी थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं है, चाहे आप सौ रुपये की एफडी करा रहे हो या फिर दो सौ रुपये की एफडी करा रहे हो या फिर एक लाख एक करोड़ की करा रहे हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सारी इन्फॉर्मेशन आपकी Income Tax डिपार्टमेंट को जाने वाली है और आपको प्रॉपर तरीके से अगर आप अपनी आईटीआर फिलअप करते हो तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आप कितनी भी एफडी यहाँ पे करवा सकते हो अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग। ऐसा नहीं है कि कल को अगर आपको नोटिस आ जाएगा Income Tax डिपार्टमेंट से, बस आपको बस ध्यान ये रखना है कि जो भी आप इंटरेस्ट करवा कमा रहे हो अपनी एफडी की अर्निंग के ऊपर, एटलीस्ट उस एफडी का जो इंटरेस्ट है उसको हमेशा अपनी आईटीआर के अंदर यहाँ पे दिखाओ। इवन जो Income Tax डिपार्टमेंट है उसका जो सिस्टम है, आईटीआर पोर्टल का जो सिस्टम है, वो भी इंटरेस्ट जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे फैच कर लेता है। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.